दिल्ली यूनिवर्सिटी ने जब से अपना एग्जामिनेशन एनटीए के थ्रू जो है कराना शुरू किया है एलएलबी का, तब से बच्चों के लिए बहुत सारी प्रॉब्लम होती है केवल इस चीज को समझ पाने में कि आखिर क्या चीजें हैं जो हमें पढ़नी है और किस प्रकार से जो है हमें सवाल पूछे जाएंगे। हाउएवर, जैसे ही बच्चे कोशिश किए इसको थोड़ा सा समझ पाना, तभी पता चलता है कि इस साल पैटर्न में फिर से कुछ चेंज आ गया है। एंड ये जो एम्बिग्विटी है ये आप सभी के मन में है, जो कि मुझे लगता है आपको थोड़ा सा परेशान कर रही होगी। बट आज हम इन सभी चीजों को यहां पर डिकोड करने वाले हैं। आपसे एक गुजारिश रहेगी कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so please do hit that subscribe button. साथ ही साथ अगर चैनल को आपने, वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक बटन पर भी जरूर क्लिक करें ताकि हम और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंच सकें। चलिए तो आज जानते हैं हम इस एग्जामिनेशन के बारे में, that is basically known as CUET PG LLB। ये वो एग्जामिनेशन है जिसकी मदद से आप दिल्ली यूनिवर्सिटी और ऐसी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी से जाकर अपने लॉ की तैयारी कर सकते हैं, अपने लॉ की डिग्री जो है वो आप 3 ईयर की यहां पर प्राप्त कर सकते हैं। चलिए तो अब करते हैं सेशन की शुरुआत। यहां पर आपको बता देते हैं दैट इस साल जो आपकी CUET PG का सारा डिटेल है वो आपको इस वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। जी हाँ, यहां पर आप जब इस वेबसाइट को देखेंगे, मैंने जानबूझकर उसको हाईलाइट किया है ताकि आप सभी को एक क्लैरिटी के साथ पता चल सके कि हमें किस वेबसाइट पे जाना है। तो वेबसाइट का नाम यहां पर क्या है, P G C U E T Samarth dot A C dot in. तो इस तरीके से आपको ये वेबसाइट देखने को मिलेगी। वेबसाइट कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा जो यहां पर मैंने आपके लिए दिखा रखा है। हाउएवर, हाउएवर अब हमको इसके आगे करना क्या है, इसके आगे जो है आप पहले समझ लीजिए एग्जाम का पैटर्न। एग्जाम के पैटर्न की अगर हम बात करें तो yes, this is going to be an online examination. Duration examination का कितना होगा, 105 मिनट्स। जी हाँ, ड्यूरेशन जो है वो यहां पर कम किया गया है। क्यों कम किया गया है? क्योंकि आपके क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है उनको भी घटाया गया है। पहले आपको समय मिलता था 100 क्वेश्चंस करने का, अब उसको कम करके कितना कर दिया गया है, 75 क्वेश्चंस। उसके बाद जो मार्क्स पहले 400 हुआ करते थे वो भी कम करके अब 300 कर दिए गए हैं, 300। एट द सेम टाइम आपको हर एक करेक्ट आंसर के लिए you will be getting 4 marks. For every incorrect answer you will be getting a penalty of minus one, यानी कि आपका एक नंबर जो है वो हर एक गलत आंसर के लिए घटा दिया जाएगा। तो इस तरीके का आपका ये एग्जाम पैटर्न होगा।
क्या सर अगर हमने क्वेश्चंस को छोड़ दिया, हमने अटेम्प्ट नहीं किया, तो क्या उसमें भी हमारे नंबर कटेंगे? ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप क्वेश्चन को छोड़ते हैं तो वहां पर आपका कोई भी डिडक्शन नहीं होगा। डिडक्शन केवल तभी होता है जब आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है और वो जो आपने अटेम्प्ट करके आंसर लगाया है वो इनकरेक्ट है, केवल और केवल तभी आपको जो है यहां पर ये चीज देखने को मिलती है एज अ नेगेटिव मार्किंग। तो ये है पूरा का पूरा एग्जाम पैटर्न। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन कि कितने क्वेश्चन जो है सर वो किस पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर से आएंगे, उनके बा-, बा-, बारे में बात करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं बेसिकली आपको पांच अलग-अलग सेगमेंट्स पे यहां पर टेस्ट किया जाता है। एक हो गया आपका इंग्लिश, दूसरा आपका general knowledge, static and current affairs, इसके अलावा मैथ्स या फिर क्वांटिटेटिव टेक्निक्स जिसको आप कंसिडर कर सकते हो, लॉजिकल रीजनिंग और कंप्यूटर। तो इस तरीके से पांच अलग-अलग सब्जेक्ट्स हैं जिन पे आपको टेस्ट किया जाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं कुछ, अ, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो कि ऑन एन एवरेज हमको लास्ट टाइम देखने को मिले थे। अगर ऑन एन एवरेज लेकर चलें तो 20 टू 25 क्वेश्चंस जो थे वो आपके इंग्लिश के थे, सिमिलरली इतने ही आपके जीके के थे। देन मैथ्स में आपको अराउंड 30 क्वेश्चंस देखने को मिले हैं, एलआर में 20-25 क्वेश्चंस अगेन एंड कंप्यूटर में आपको 10 क्वेश्चंस देखने को मिले थे। हाउएवर ये तब की बात है जब आपके 100 क्वेश्चंस आया करते थे। अब पैटर्न चेंज हो गया है और अब आपको कितने क्वेश्चंस आएंगे, 75 क्वेश्चंस। तो अगर कोई अब आपसे पूछे कि सर किस सब्जेक्ट मैटर से कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, honestly I don't know it, neither does anybody in this country knows that कि कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, किसी को नहीं पता है, क्योंकि at the end of the day NTA है। जब तक आपका एग्जाम कंडक्ट नहीं होगा उस दिन तक किसी को नहीं पता चलेगा कि कितने क्वेश्चन किस पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर से आए हैं। इसीलिए अब हम यहां पर फोकस कर रहे हैं just on the basis of the assumptions that we are making according to the past pattern, कि अगर पास्ट पैटर्न में जिस तरीके के सवाल पूछे गए उसी हिसाब से हम अगर इस साल देखना चाहें तो इंग्लिश से वी आर अज्यूमिंग कि 15 टू 16 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स आई फील थोड़ा सा ज्यादा वेटेज है, तो यहां पर आपको 25 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। एंड 25 क्यों रखा है वो मैं बताऊंगा, क्योंकि आप सभी को पता है पैटर्न में चेंज हुआ है, सिलेबस में चेंज हुआ है, तो वो क्या चेंज है उसके बारे में भी बात करेंगे और उसको कैसे केटर करना है वो भी जरूर समझेंगे। मैथ्स, मैथ्स में सर एंड मैम आपको पंद्रह, 15 क्वेश्चंस अराउंड आने के चांसेस हैं। एलआर में भी आपको अराउंड 15 क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं और कंप्यूटर में आपको जो है यहां पर 5 क्वेश्चंस जो है, 5, जी हाँ, वो यहां पर उम्मीद करी गई है। सो इन टोटल ये कुछ 75 मार्क्स होते हैं। This is what I believe and I feel is the correct, uh, description, uh, correct distribution of, uh, questions जो कि आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिल सकता है।
चलिए अब बढ़ते हैं आगे और जल्दी से देखते हैं कि हमें सिलेबस जो है वो कहां पे देखना है। प्लीज मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पे जाकर उस सिलेबस से डिसीव मत होइएगा, क्योंकि पुराने समय का सिलेबस जो है वो भी बहुत सारी जगह कंटिन्यू हो रहा है। हमको उस पर फोकस नहीं करना है। मैं हमेशा कहता हूं always listen through the lion's mouth. आपको हमेशा जो है अथॉरिटेटिव पोजीशन, अथॉरिटेटिव इंस्टीट्यूशन से ही क्लैरिटी के साथ पता होना चाहिए कि क्या चीज है। तो यहां पे अथॉरिटेटिव पोजीशन जो है उसमें कौन है सर? वो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन जो कि एग्जाम कंडक्ट कराएगा, दैट इज एनटीए, और उन्होंने जो वेबसाइट बनाई है वो वेबसाइट यहां पर आपकी आंखों के सामने है। वेबसाइट का नाम है pgcuet.samarth.ac.in, ठीक है। इस वेबसाइट पर आपको जाना है, मैंने बोल्ड में लिखा है ताकि आपको क्लैरिटी के साथ दिख जाए। उसके बाद आपको यहां पर home, then bulletin, then syllabus, then इसके हिसाब से कोर्सेज, एप्लीकेशन, एक्सेट्रा एक्सेट्रा चीजें यहां पर दिख रही हैं। आपको यहां पर सिलेक्ट करना है सिलेबस को। जैसे ही आप सिलेबस पे क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार के आपको बहुत सारे अलग-अलग एग्जामिनेशंस का डिटेल देखने को मिलेगा। लास्ट टाइम जब पहली बार ये एग्जाम कंडक्ट कराया जा रहा था, बच्चों को बहुत कंफ्यूजन हुआ था with this number, that is COQP11, COQP11। ये जो COQP11 है इसमें बहुत ज्यादा डाउट्स जो हैं वो बच्चों को आए थे। बट इस बारी क्या किया गया है, एनटीए ने थोड़ा सा दिमाग लगाया है, आई गेस मीटिंग हुई है दिल्ली यूनिवर्सिटी के साथ और ऐसी यूनिवर्सिटीज के साथ, और फिर इन्होंने डिसाइड किया है कि हम स्पेसिफिकली लिख कर देंगे जनरल में दैट एलएलबी एक्सेट्रा, यानी कि एलएलबी का जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो आपका इससे ही कंडक्ट कराया जाएगा। समझ में आ गया? आई रिपीट सर, एलएलबी का जो आपका एग्जामिनेशन होता है जनरल का, वो आपका COQP11 आपका एग्जामिनेशन कोड है और वो आपके जनरल कैटेगरी के अंतर्गत ही यहां पर कंडक्ट कराया जाएगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आपको यहां पर देखने को मिलेगा सिलेबस, और ये सिलेबस मैं आपके लिए यहां पर डिटेल में लेकर आया हूं। I want कि अगले पांच मिनट हम इस सिलेबस को दें, क्योंकि अल्टीमेटली हमको पता होना चाहिए कि हमारे सिलेबस में क्या पूछा जाएगा, ताकि जब तक आप सिलेबस से क्लियर नहीं है आप अपनी प्रिपरेशन नहीं कर सकते। प्लीज आपसे ये रिक्वेस्ट रहेगी कि अंधेरे में तीर मत चलाइएगा, आपको पता होना चाहिए कि सिलेबस में क्या है, तभी आप अपनी तैयारी जो है उस हिसाब से अलाइन करेंगे। यहां पर अगर हम बात करें, सबसे पहले आप देख सकते हैं इंग्लिश, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन जो है उसके अंतर्गत आपका ग्रामर का टेस्ट होगा। मैंने हमेशा आपको बोल रखा है ग्रामर सबसे बेसिक चीज है। रेन एंड मार्टिन बुक मैंने आपको बता रखी है, उस बुक को जितना ज्यादा बेहतर तरीके से पढ़ोगे उतना बेहतर आपके लिए होगा। सिमिलरली इंग्लिश यूजेज के एरर्स, जंबल्ड पैराग्राफ्स, Sentence correction, sentence improvement, reading comprehension, paragraph completion, one word substitution, synonyms, antonyms and idioms and phrases. तो ये वो चीजें हैं जो आपको इंग्लिश के अंदर पूछी जाने वाली है। क्या ये सर इडियम्स एंड फ्रेजेस के लिए हमको कोई अलग से बुक पढ़नी है, एंटोनिम्स वगैरह के लिए अलग से बुक पढ़नी है? See, I don't prefer that and I say कि आपको शायद, अ, जो word power made easy book है वो सब रिकमेंड की जाती है, बट मुझे ये लगता है कि उसको पढ़ने में थोड़ा टाइम लगेगा। उससे बेहतर ये हो सकता है कि आप यूट्यूब का जो है ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाएँ और उन पर्टिकुलर वर्ड्स को जो अलग-अलग एग्जामिनेशंस में पूछे गए हैं, लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशंस में एंटोनिम सिनोनिम जो ऑलरेडी पहले पूछे जा चुके हैं या फिर किसी और एग्जामिनेशन में, आप उनकी ही पूरी एक लिस्ट अपने हाथों से बना लीजिए। अगर आप ऐसे हंड्रेड, हंड्रेड प्लस, अ, एंटोनिम सिनोनिम्स बना लेते हैं, सिमिलरली अगर आप इडियम्स एंड फ्रेजेस के लिए कुछ hundred plus, uh, idioms and phrases लिख लेते हैं, मैक्सिमम सिक्सटी सेवेंटी होंगे, उतना भी अगर आप कर लेते हो, trust me you will be in a better position जहां पर ये सारी चीजें आपसे ऑलरेडी जो है वो बन जाएंगी। ठीक है, तो स्मार्ट स्टडीज करना बहुत जरूरी है। प्लीज ये याद रखना, इन सभी चीजों पे आपको टेस्ट किया जाएगा, किसी एक चीज पे नहीं टेस्ट किया जाएगा। बच्चे अपना फेवरेट समझ के किसी एक सब्जेक्ट में इतना ज्यादा घुस जाते हैं कि उसके बाद उनको ये लगने लगता है कि शायद इसी से मेरा एग्जाम निकलेगा। ऐसा नहीं है। अगर पांच अलग-अलग सब्जेक्ट्स हैं तो इन पांचों की ही इक्वल महत्वता है और उसके अंदर भी जो सिलेबस दिया गया है उसको बहुत अच्छे से देखना जो है आपके लिए जरूरी है। चलिए अब आते हैं आगे। Now we are talking about general knowledge and awareness. जैसा कि आपको पता है जनरल नॉलेज में literature, history, Indian constitution, personalities, sports, national and international economy, economics, science, politics. अरे सर यहां तक तो सारी चीजें ठीक थी, बट क्या इस बार दिल्ली यूनिवर्सिटी और सीयूईटी कंडक्ट कराने वाली का, कराने वाली एजेंसी यानी कि एनटीए, क्या इन्होंने हम लोगों के दर्द को सुन लिया? क्या इन्होंने हमारे दर्द को समझ लिया कि हम जो है अगर लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और उसमें आप हमसे लीगल ही नहीं पूछ रहे हो तो फिर ये कैसे चलेगा? इसीलिए सर एंड मैम यहां पर legal awareness, legal awareness word जो है वो ऐड किया गया है। हाउएवर, हाउएवर लीगल अवेयरनेस अलग से एक सब्जेक्ट नहीं है, बट रादर आपके जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस के अंतर्गत ही लीगल जो है वो आपको यहां पर पूछा जाएगा। So this becomes a little important for you guys कि आप ये याद रखें कि लीगल अवेयरनेस जो है वो आपके लिए कितना ज्यादा अब इंपॉर्टेंट हो जाता है। सवाल ये है सर इसको केटर कैसे करना है, कैसे इसको पढ़ना है, उस पर भी बात करेंगे, आएंगे। पहले हम थोड़ा सिलेबस को समझ लेते हैं इसके आगे। फिर आप देख सकते हो ट्रेड अवेयरनेस, ज्योग्राफी, कल्चर। तो इस तरीके से सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको यहां पर दी गई है जो आपके एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती है। मेरा हमेशा का कहना है करंट अफेयर्स पे थोड़ा ज्यादा फोकस करें, but at the same time static को पीछे मत छोड़ें।
इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से आपको बहुत सारे सवाल आने के चांसेस हैं। साथ ही साथ इकोनॉमिक्स के जो बेसिक टर्मिनोलॉजीज होती है, फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है, बजटिंग क्या होता है, इन सब चीजों को आप थोड़ा सा जो है वो पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपको मदद मिलेगी। At the same time history, history में भी मैं हमेशा फोकस करता हूं थोड़ा सा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पे फोकस ज्यादा करें, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चंस आपको यहां से ही देखने को मिलते हैं। ज्योग्राफी में I had been always telling you कि आपको लोकेशंस पे थोड़ा सा ज्यादा फोकस करना चाहिए, क्योंकि वो आपकी मदद जरूर करेगा। इसके अलावा yes, computer basics is here guys and girls. Computer basics, fundamentals, computer के अब्रीविएशंस कुछ होते हैं जैसे कि यूएसबी क्या होता है, राइट, इन चीजों के बारे में पता करें। कंप्यूटर की शॉर्टकट कीज बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल पूछे जाते हैं। Microsoft Windows, Office, MS Word, types of computers कितने होते हैं, स्टोरेज डिवाइसेस कौन से हैं, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में डिफरेंस क्या होता है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस क्या होते हैं, internet, computer network, website, web browser, computer virus या फिर इंपॉर्टेंट कंप्यूटर रिलेटेड टर्म्स। तो ये चीज जो है वो आपको डेडिकेटेडली पढ़नी है, क्योंकि इस साल भी इससे 5 से 6 क्वेश्चंस तो आने बनते ही हैं, भले ही यहां पर 75 मार्क्स का जो है या रादर 75 क्वेश्चंस का जो है पेपर कर दिया गया है, डिस्पाइट ऑफ दैट आपको ये जो है क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, तो आप इसको छोड़ना तो बिल्कुल भी, अ, अफोर्ड नहीं कर सकते। अब बात आती है sir and ma'am general aptitude and logical reasoning. तो आप देख सकते हो यहां पर आपसे clocks, calendars, average and simplification, ये चीजें तो पूछी ही जाएंगी। Problem on ages and numbers और ट्रेन्स, ये सब चीजें पूछी जाती हैं। LCM, HCF, percentage, profit and loss, ये चीजें। उसके बाद partnership, compound interest, ratio proportion, simple interest, time and work, pipes and cisterns, time and distance, stock and shares, discount, bankers discount, geometry, set, permutation, combination, mixture, alligation, area and volume. ये सभी चीजें मैं नहीं बता रहा हूं सर एंड मैम, आपके सिलेबस में दी गई हैं। Yes, and it becomes important कि आप इन चीजों को गलती से भी छोड़ने की कोशिश ना करें। अगर आप इनको छोड़कर जाने की कोशिश करोगे या मंशा उठाओगे, ट्रस्ट मी, आप अपने लिए एक ब्लंडर जो है वो यहां पर कर लोगे। चलिए इसके बाद आते हैं आगे लॉजिकल रीजनिंग में रैंकिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, मैंने बताया है। अरेंजमेंट्स आपके लीनियर या फिर सर्कुलर जो सीटिंग अरेंजमेंट जिसको हम कहते हैं वो जरूर पढ़ें। Sequencing, matrix arrangement, statement argument, cause and effect, statement assumption, statement and conclusion. इसी के साथ number series, blood relation, coding decoding, inferences, non verbal reasoning, analogy test, symbol based problems, direction and distance and analytical reasoning. तो इस तरीके से ये सारी की सारी चीजें including your analytical reasoning part आपको यहां पर देखने को मिल रही है। अब सवाल आता है सर The elephant in the house, yes, now we are talking about the change syllabus, जहां पर आपको लीगल जो है वो इंक्लूड किया गया है। So when we are talking about the included legal section, let me tell you guys that सबसे पहले तो आपको अपने आप को ये समझाना है कि legal as a different subject निकल कर नहीं आया है, बट रादर आपका जो जीके पोर्शन है, स्टैटिक जीके पोर्शन है, उसके अंदर लीगल अवेयरनेस जो है वो इंक्लूड करी गई है। सो, इस स्थिति में क्या-क्या चीजें हैं जो हमको पढ़नी होंगी, किस प्रकार से हम इसको समझ सकते हैं, वो यहां पर मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको लीगल जीके पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। When we से लीगल जीके पढ़ना इंपॉर्टेंट है, हमारे देश के आजाद हिंदुस्तान के पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे, या फिर हमारे हिंदुस्तान में ऐसे कौन है जो कि, अ, बिना किसी, अ, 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 वकालत की डिग्री लिए हुए या बिना किसी आई शुड से, अ, प्रैक्टिस किए हुए जो हैं जज बने हुए हैं। तो ऐसे सारे प्रावधान जो आपको एज अ लीगल जीके पूछा जा सकता है वो आपको बनना चाहिए कि अंडमान और निकोबार किस पर्टिकुलर हाई कोर्ट के अंतर्गत आता है, या फिर लक्षद्वीप जो है वो किस हाई कोर्ट के अंतर्गत उसका जुरिस्डिक्शन है। तो ये सारे सवाल आपको बनने चाहिए क्योंकि ये लीगल जीके का पार्ट है, डेफिनेटली ये आपको पूछा जा सकता है, सबसे ज्यादा चांसेस इसके हैं मुझे ऐसा लगता है। उसके अलावा legal maxims, sir and ma'am very important. Legal maxims वो चीजें हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आपसे पूछी ही जाएंगी, इनके चांसेस सबसे ज्यादा हैं। तो अगर आपसे पूछा जा रहा है क्विड प्रो को, तो आपको बनना चाहिए। इन चीजों को आप अगेन मिस आउट नहीं कर सकते। लीगल टर्म्स मैंने कहा है, लीगल मैक्सिम्स और लीगल टर्म्स ये सबसे इंपॉर्टेंट है यहां पर आफ्टर your legal जी के पार्ट, तो इनको आपको बहुत डेडिकेटेडली पढ़ना है। And hardly it will require you to study for like next 3-4 days, और आपका लीगल मैक्सिम और लीगल टर्म्स बहुत अच्छे से हो जाएगा। एक बार आप पढ़ोगे, दो बार आप रिवाइज करोगे, तीसरी बार आप रिकॉल करोगे, जो भूलोगे उसको आप दोबारा से पढ़ोगे। तो इस तरीके से आप जो है यहां पर इन चीजों को कर सकते हैं। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ये तो आपको पता है कि एक डिफरेंट हेड ही है, अलग से जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लिखा हुआ है, तो इसकी तो इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, इसको हम मिस आउट नहीं कर सकते। बट इनके अलावा कॉन्ट्रैक्ट और लॉ ऑफ टॉर्ट्स, इनका भी बेसिक, बहुत बेसिक कि भाई ऑफर क्या होता है, एक्सेप्टेंस क्या होता है, बस छोटा-छोटा बेसिक जो है वो इसके बारे में आप पढ़ लीजिए, उतना आपके एग्जामिनेशन के लिए काफी होगा, ज्यादा डेप्थ में जाने की आपको आवश्यकता नहीं है। एंड इनके अलावा जो इंपॉर्टेंट लैंडमार्क जजमेंट्स होते हैं, उन इंपॉर्टेंट लैंडमार्क जजमेंट्स के बारे में थोड़ा सा पढ़ लें, क्योंकि ऐसा क्वाइट पॉसिबल है कि आपको लैंडमार्क जजमेंट्स या फिर जो इंपॉर्टेंट रिसेंट जजमेंट्स अगर हुए हैं उनसे सवाल पूछे जा सकते हैं। ठीक है, सो I believe यहां पर हमने, आ, सारी ही चीजों को केटर किया है।
अब आप सभी को बता देते हैं दैट Unacademy का अभी इस वक्त जो है 26 जनवरी का रिपब्लिक डे ऑफर चल रहा है, जिसके तहत आपको 25% का डिस्काउंट मिल रहा है on the subscription for 3 year LLB। And इसके लिए लेकिन आपको एक कोड का यूज जरूर करना पड़ेगा and that code is bar five. जैसे ही आप इस कोड का यूज करेंगे, यहां पर आपको सारे सब्सक्रिप्शंस दिख रहे हैं, आप उनको परचेज कर सकते हैं। हाउएवर, अगर आपको लगता है कि मुझे एक डेडिकेटेड कोर्स बस चाहिए तो उसके लिए CUET PG LLB का स्ट्राइकर बैच जो है वो Unacademy के पोर्टल पर ऑलरेडी लाइव हो चुका है। ये जो कोर्स है आप देख सकते हो, it was costing near about 15,999 यानी 16,000, बट अभी ये आपको 7,000 के डिस्काउंट के साथ आराम से 8,999 रुपए का मिल रहा है। हाउएवर, इसमें क्या चीजें इंक्लूडेड है? क्लासेस तो है ही हैं, बट उसके साथ साथ आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट जो है वो भी यहां पर दिए जा रहे हैं, जिसका आप फायदा उठा सकते हैं और भी ज्यादा डिस्काउंट के साथ, यानी कि इस प्राइस को और भी डिस्काउंटेड कर सकते हो अगर आप इस कोड का यूज करते हो, that is bar five. Bar five is basically being Aditya Rai army का कोड। आप जैसे ही बार फाइव कोड लगाओगे आपको जो है मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिलेगा। अगर आप वो बच्चे हैं जो कि एम एच सेट की भी तैयारी कर रहे हैं और CUET की भी 3 ईयर की, तो सर एंड मैम इस चीज के लिए आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं which is the victory batch. ये विक्ट्री बैच जो है अगेन 30,000 रुपीज का था, बट अभी 12,000 रुपीज का ही मिल रहा है। कैसे मिलेगा सर ये डिस्काउंटेड प्राइस कैसे मिल सकता है? अगर आप कोड का यूज करते हो that is bar five. Bar five code का यूज जैसे ही करेंगे you will get to see the maximum discount. इसके अलावा आपके 3 ईयर LLB एग्जामिनेशन 2025 के लिए यहां पर फाउंडेशन बैच जो है वो लाया जा रहा है और ये फाउंडेशन बैच ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी से शुरू हो, हो, होने वाला है। आपसे रिक्वेस्ट ये रहेगी कि जल्द से जल्द आप जाकर इसमें अपने आप को रजिस्टर करें। Again for registering you need a code which is known as bar five. इसके अलावा अगर आप में से कुछ बच्चे हैं जो 5 ईयर LLB की तैयारी कर रहे हैं एंड CLAT के अलावा वो SLAT, MH SET, L SET या फिर आप जो है, अ, तैयारी कर रहे हो लेट सपोज क्राइस्ट यूनिवर्सिटी की या आप, अ, आर्मी, अ, लॉ स्कूल मोहाली की तैयारी कर रहे हो, इन सभी के लिए एक डेडिकेटेड यहाँ पर टेस्ट सीरीज जो है वो लाई गई है Unacademy के द्वारा, जो कि अभी इस वक्त बहुत हैवी डिस्काउंट के साथ आपको मिल रही है, जिसका प्राइस कितना था सर? प्राइस था इसका एक्चुअल प्राइस 9,999 रुपीज, बट अभी इसमें जो है अगर आप यूज करते हो कोड दैट इज बार फाइव, तो आपको ये चीज जो है देखने को मिलेगी 4166 रुपीज ओनली पे। एंड ये आपको फायदा देगा किस तरीके से, क्योंकि इसमें प्रॉपर शेड्यूल है, उस शेड्यूल का उपयोग करके आप अपने लिए जो है एक स्ट्रैटेजी डेवलप कर सकते हैं। मंडे को लेट सपोज आपका स्लैट का एग्जाम है, फिर वेंसडे को आपका जो है एम एच सेट का एग्जाम है, फिर संडे को लेट सपोज आपका जो है CUET का एग्जाम है। तो इस तरीके से आप अपनी तैयारी जो है वो स्ट्रीमलाइन तरीके से कर सकते हैं। Every alternate day you will have a test जो कि होगा 7 पीएम पे, तो डेफिनेटली आपकी तैयारी को एक स्ट्रीमलाइन मैनर में आप शुरू कर सकते हैं। With this I would like to call it a day. Thank you so very much guys for joining in and I wish you all the very best. मैं ये चाहूंगा कि आप सभी का एग्जामिनेशन बहुत अच्छा जाए और आप अपने लिए अपना, अपना एक अच्छा कॉलेज जो है वो चयन कर पाए। इसी के साथ आपसे लेना चाहेंगे विदा। Thank you for joining in. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।